हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं रोशन कुमार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज मैं ज्योग्राफी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक जो भारत की भौगोलिक स्थिति, उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं भारत की भौगोलिक स्थिति के बारे में। सबसे पहले भारत की जो भौगोलिक स्थिति है, इसे जानने से पहले हमें ये जानना होगा कि भारत हमारा ग्लोब पे कहाँ है अवस्थित, या भारत का इतिहास कैसे शुरू हुआ है, कहाँ से जानकारी मिलता है कि भारत हमारा जहाँ से बढ़ते चला आया है अभी तक, उस परिवेश में जानने का हम लोग कोशिश कर रहे हैं। तो पहली चीज़, ये चैप्टर का नाम है भारत का भौगोलिक स्थिति। तो एक चीज़ जानिए, भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति का जो विकास है वो सिंधु नदी घाटी सभ्यता को ही माना जाता है, ठीक है, जो अपने विशाल सब साम्राज्यों, व्यापार, सांस्कृतिक विकास एवं आर्थिक सफलताओं के लिए जानी जाती है। सिंधु सभ्यता के बारे में आप जानते ही होंगे। तो इसके, इससे पहले जानेंगे हम भारत के बारे में, भारत का क्या-क्या नाम है। भारत का नाम जैसे आर्यवर्त है, भारतवर्ष है, तो ये सब नाम पड़ा है, भारत का नामकरण हुआ है, कैसे हुआ? तो पहली चीज़ जो आते हैं आर्यावर्त, ये भारत का नाम कैसे पड़ा? तो भारत के उत्तर में आकर बसने वाले आर्य, इन्हीं के नाम पर भारत का नाम भारत आर्यावर्त पड़ा है, ठीक है दोस्तों। आर्य कौन थे? तो फिलहाल जान लीजिए आर्य कौन थे, बाकी हिस्ट्री में जानने के विषय है ये। तो आर्य जो है वो मध्य एशिया से आकर उत्तर भारत में बसने वाले एक साम्राज्य था। इनमें जानते हैं अब अगला है नाम भारत का भारतवर्ष, ये नाम कैसे पड़ा? तो आर्य के ही एक शक्तिशाली राजा थे जिनका नाम भरत था, इन्हीं के नाम पर भारत का नाम भारतवर्ष पड़ा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं। अब आप एक चीज़ जानते होंगे, आर्य में दो तरह के हैं, एक वैदिक, वैदिक काल में माना जाता है, एक उत्तर वैदिक काल में। इनमें ही आर्यों का जो निवास स्थान है धीरे धीरे चेंजिंग होते आया है। पहले आर्य लोग वैदिक काल में आए थे, फिर धीरे धीरे बढ़ते चले तो उत्तर वैदिक काल आया था। जानते होंगे इस बारे में आप इतिहास में पढ़े ही होंगे। तो हमें ये जानना है कि वैदिक आर्यों का जो निवास स्थान है वो कौन सी नदी घाटी को माना गया है? तो सिंधु नदी घाटी को आर्यों का निवास स्थान माना गया है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आते हैं आगे। अब देखिए कुछ क्वेश्चन उठता है सिंधु नदी घाटी पर, और हमारा जो देश है जिसे हम हिंदुस्तान भी बोलते हैं, इंडिया भी बोलते हैं, तो इन सब का नामांकन किसने किया, ये नाम कहाँ से आया है, तो इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहली चीज़, जो ईरानी लोग थे, कौन? ईरानी लोग। तो ईरानी लोग आर्य लोग को क्या कहा, ये तो आके बस गए उत्तर भारत में, और उत्तर भारत में ही सिंधु नदी घाटी थी जो आपके जम्मू कश्मीर हो गया या फिर गुजरात क्षेत्र हो गया या पाकिस्तान का पंजाब का क्षेत्र हो गया, उस क्षेत्र में बसे हुए थे और सिंधु नदी उसी साइड बहती है। तो ईरानी लोग क्या किया है कि सिंधु नदी जो है इसे हिंदू नदी कहा है। क्या कहा? हिंदू नदी दोस्तों, सिंधु नदी को। और जो इस क्षेत्र में बसे हुए थे सिंधु नदी क्षेत्र में, या उस देश जो वहाँ का क्षेत्र था, उसे कहा है हिंदुस्तान। क्या कहा दोस्तों? हिंदुस्तान। उसी प्रकार एक है यूनानी। तो यूनानी लोग भी क्या क्या कहा है कि जो सिंधु नदी क्षेत्र था, सिंधु नदी, उसे कहा है ये लोग इंडस नदी। कौन नदी? इंडस नदी दोस्तों। और जो उस क्षेत्र में रह रहे थे उस क्षेत्र का नामकरण किया है ये इंडिया से। ठीक है, इंडिया से। और एक और जान जाइए कि जो हिंदुस्तान है ना, वो किसी एक मतलब धर्म को इंडिकेट नहीं कर रहा था उस समय कि हिंदू होगा तो हिंदुस्तान हो गया, ऐसी कोई बात नहीं है। बस वो नामकरण किया था कि जो सिंधु नदी है उसे हिंदू नदी कहा, और जो सिंधु नदी के क्षेत्र में बसे हुए लोग थे उन्हें हिंदुस्तान कहा उस क्षेत्र को। तो यहाँ दो चार क्वेश्चन उठता है कि किसने सिंधु नदी को हिंदू नदी कहा, तो ईरानी। किसने उस क्षेत्र को जो सिंधु नदी क्षेत्र में बसा हुआ लोग था उसे हिंदुस्तान कहा, तो ईरानी। उसी प्रकार यूनानी कहा का क्या कहा है सिंधु नदी को, तो इंडस नदी कहा है। और उस क्षेत्र को क्या कहा, इंडिया कहा। दोस्तों इतना तो आप जान गए भारत के बारे में इतिहास कि यहाँ से यहाँ से नामांकन हुआ है। अब चलते हैं हम लोग आगे कि भारत की अवस्थिति, अवस्थिति एवं इनका विस्तार कैसे कैसे है, कि भारत ग्लोब में कहाँ पे है, कितने डिग्री पे है, नहीं है, कितना दूरी उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम का, ये हम आगे चलते हैं। ठीक है दोस्त, आगे चलिए, पहली बात, अपना भारत, प्यारा भारत ग्लोब पे कहाँ है? तो भारत जो है वो एक तो बात एशिया में है। एशिया में भी कहाँ है? तो दक्षिण पूर्व एशिया में है। कहाँ है दोस्तों? आप मैप देख लीजिएगा, ज्योग्राफी जो है वो मैप के सहारे से पढ़े जाने वाला सब्जेक्ट है। तो दक्षिण पूर्व में जो है भारत बसा हुआ है। उसके बाद भारत हमारा जो आप जानते होंगे मैप, भारत का मैप कैसा है? तो चतुष्कोणीय है। क्या है? चतुष्कोणीय आकार का अपना प्यारा भारत है। तो ये जो चतुष्कोणीय आकार है ना, वो भारत की विशिष्ट भौतिक विविधता को दर्शाता है। चतुष्कोणीय आकार जानते ही होंगे कि जो अपना उत्तर जम्मू कश्मीर, वहाँ का जो टेम्परेचर है या फिर जो वहाँ का एनवायरनमेंट है वो अलग होता है, दक्षिण का एनवायरनमेंट अलग होता है, पूरब का अलग है, पश्चिम का अलग है। तो ये चतुष्कोणीय आकार है वो विविधता के बारे में ही दर्शाता है इंडिया का। ठीक है, अब आगे चलते हैं। उसके बाद, उसके बाद दोस्तों।